इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि Facebook पर हम कैसे transfer कर सकते हैं information को आपके Google documents में Google photo में या Google drive में यह मैं आपको बताने वाला हूं तो वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखेगा तो इसके लिए सबसे कोने पर आपको चले जाना है एंड यहाँ पर जो आपको नीचे जाना है नीचे जब जाएंगे तो आपको settings दिखाए देती है तो settings में चले जाएए अब यहाँ पर आपको नीचे जाना है ठीक है जब आप नीचे चाहेंगे तो यहाँ पर आपको दिखाए दे जाएगी transfer a copy of your information तो इस पर आपको जाना है और यहाँ पर आपको documents दिखाए दे जाते हैं तो इनों पर जाना है और यहाँ से आप चाहें तो connect कर सकते हैं तो यह process है ताइस को connect करने का अगर यहाँ पर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजेगा और चैनल को subscribe कर दीजेगा मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए bye and take care